हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने देखा था Polynomials के बारे में। क्या क्या देख चुके थे? डिग्री देख चुके थे हम लोग, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल में क्या देखे थे? लीनियर, और देखा था हमने क्वाड्रेटिक, और देखा था क्यूबिक। तीन तरह के पॉलिनोमियल देख चुके हैं हम लोग। लीनियर का एक एग्जाम्पल बोले तो seven x plus two is equal to zero, power one या डिग्री वन। क्वाड्रेटिक में degree two, x square plus three x is equal to five, इसकी डिग्री होती है टू। और क्यूबिक की degree three, x cube plus two x square plus seven x minus three is equal to zero, इसकी डिग्री होती है थ्री। डिग्री क्या होता है इसमें तो किसी को कंफ्यूजन नहीं है। डिग्री बोलते हैं मैक्सिमम पावर को, जैसे x to the power seven plus three x to the power four minus seven y square plus two is equal to three x cube. इसमें मैक्सिमम डिग्री लेनी है दोनों साइड की मिला के, यानी कि एक तरफ की मैक्सिमम अलग दूसरे तरफ की अलग नहीं, पूरे पॉलिनोमियल इस पूरे में जो सबसे ज़्यादा पावर हो उसी को डिग्री बोलते हैं। तो इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगी? इसकी डिग्री है सेवन। ये सब कुछ हम लोग देख चुके हैं। अब आगे आगे हमें जानना है कि जैसे यह पॉलिनोमियल है, एक आ, मैं लिख को हटा देता हूं। जैसे कोई पॉलिनोमियल लिया seven x plus three is equal to five, यह एक पॉलिनोमियल है, है ना? हाँ, ये पॉलिनोमियल है। तो इसका क्या मतलब है? देखो, इसको सॉल्व करना तो हम लोग देख चुके हैं इससे, पिछली क्लास में। Seven x is equal to five minus three is equal to two, और यहाँ से x की वैल्यू आ जाती है हमारी टू बाई सेवन। ये सॉल्व करना तो हमें पता है, सॉल्व करने की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जैसे जैसे x का वैल्यू चेंज होगा, कुछ कुछ इसकी वैल्यू चेंज होती चली जाएगी, है ना?
हमने जो सॉल्व किया seven two by seven x की वैल्यू, टू बाई सेवन पे इसकी वैल्यू क्या होगी, फाइव, है ना। सेवन एक्स की वैल्यू अगर टू बाई सेवन रख दो प्लस थ्री, इसको कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा, सेवन और सेवन कैंसिल हो जाएगा, two plus three is equal to five. इस पॉलिनोमियल सेवन एक्स प्लस थ्री इसकी वैल्यू फाइव कब होगी, जब x की वैल्यू टू बाई सेवन होगी तब। जब x की वैल्यू कुछ और होगी तो इसकी वैल्यू कुछ और भी होनी चाहिए। जैसे x की वैल्यू अगर वन रख दिया तो इसकी वैल्यू क्या होगी, सेवन एक्स प्लस थ्री है, इसकी वैल्यू क्या होगी, seven plus three is equal to ten, है ना। पॉलिनोमियल की वैल्यू चेंज होती जाएगी, जैसे जैसे x बदलेगा ये इसका वैल्यू जो आ रहा है ये चेंज होता चला जाएगा। X की वैल्यू टू रखेंगे तो क्या होगा, seven into two plus three, fourteen plus three is equal to seventeen आ जाएगा। जैसे x की वैल्यू हमने टू रखा तो इसकी वैल्यू सेवनटीन हो गई। X की वैल्यू टू बाई सेवन रखते थे तो फाइव हो गई। तो हर एक वैल्यू x की हर एक वैल्यू के लिए, x की हर एक वैल्यू के लिए पूरे पॉलिनोमियल की कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी आएगी। यही कॉन्सेप्ट को अभी हमें देखना है। Value of a polynomial at a point. If p x is a polynomial, एक एग्जाम्पल ले लो पी एक्स का। पी एक्स एक पॉलिनोमियल है, सिंपल रखते हैं इसको, टू एक्स प्लस थ्री मान लो रख लिया है ना, टू एक्स प्लस थ्री एक पॉलिनोमियल है जिसको हमने रखा, जिसका नाम रखा पी एक्स, ठीक है। P x is a polynomial in x, एक एग्जाम्पल हमने लिख लिया यहाँ पे। And if k is a real number, k is a real number, k कोई रियल नंबर है, then the value obtained by replacing x by k in px, ये जो px है इसमें x की जगह क्या रख देना है हमें, k, x की जगह k रख देंगे तो क्या होगा, टू के प्लस थ्री, यही आएगा ना। Is called the value of px at x is equal to k and is denoted by pk। मतलब यह जो आया इसको हम लोग बोलेंगे pk। समझ में आ रहा है? Px एक पॉलिनोमियल है, उसमें k कोई एक रियल नंबर है k, x की जगह पे जब हम लोग k रखेंगे तो जो भी वैल्यू आएगी उसको हम लोग बोलेंगे पी के। एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। पॉलिनोमियल तो हमारे पास है ही, k की वैल्यू चलो मानो वन रख लिया मैंने, <clears throat> तो हमें क्या निकलेगा, k की वैल्यू वन है, पी वन निकलेगा। ये कितना होगा, टू इंटू एक्स की वैल्यू डालनी है हमें वन प्लस थ्री, ये कितना हो गया फाइव। आ रहा है समझ में, आ रहा है ना? पी वन हमने निकाला तो फाइव आ गया। ठीक इसी तरह से अगर पी टू निकालना हो तो टू इंटू एक्स की जगह पे क्या डालना होगा हमें, two plus three is equal to seven. P three निकालना होगा तो two into three plus three is equal to nine, है ना। पी के, के की कुछ भी वैल्यू हो हम लोग को एक पी के निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है हम लोग क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? कोई भी पॉलिनोमियल हो उसमें किसी भी रियल नंबर के, के रियल है इसका मतलब k is equal to square root two भी लिख सकते हैं। x की वैल्यू अगर k डाल देंगे तो पी के निकल जाएगा, और वो होता है value of polynomial at k। k पे x की वैल्यू जब k हुई उस समय उस पॉलिनोमियल की वैल्यू यह है। जैसे k equal to square root two अगर इसमें रख दें तो क्या आ जाएगा, p square root two आ जाएगा is equal to two into x की जगह स्क्वायर रूट टू लिखा plus three is equal to two root two plus three. एक वैल्यू आ गई। कोई भी रियल वैल्यू आ सकती है, पॉलिनोमियल की वैल्यू जब निकालते हैं तो कोई रियल वैल्यू आएगी। समझ में आ रही है बात? एक दूसरा पॉलिनोमियल लेकर ट्राई करते हैं। P x is equal to square root two x minus two, ये पॉलिनोमियल है हमारा, ठीक है। इसमें k is equal to one जब लेंगे हम लोग तो पी वन निकल सकता है, क्या आएगा, square root two into one minus two, x की वैल्यू वन रख दी हमने, क्या आ गया, square root two minus two. K is equal to zero भी निकाल सकते हैं, p की वैल्यू जब जीरो डालेंगे तो क्या आएगा, square root two into zero minus two is equal to minus two.
K की वैल्यू स्क्वायर रूट टू भी रख सकते हैं, रियल नंबर है, कुछ भी रख सकते हैं। तो p square root two अगर निकालने की कोशिश करें तो क्या आएगा, square root two into square root two minus two is equal to zero. तो देख रहे हो हमारा वैल्यू जो है इरैशनल आ सकता है, नेगेटिव आ सकता है, जीरो आ सकता है, पॉजिटिव तो आ ही सकता है, कुछ भी आ सकती है हमारी वैल्यू। पॉलिनोमियल की वैल्यू किसी भी रियल नंबर के लिए हम लोग निकाल सकते हैं, एनी रियल नंबर के लिए, रियल के के लिए हम लोग पॉलिनोमियल की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। कोई खास बात नहीं है इसमें, कुछ भी स्पेशल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि हम लोग उस पॉलिनोमियल की वैल्यू कुछ भी निकाल सकते हैं और वो वैल्यू कुछ भी हो सकता है। ये नेगेटिव नंबर है, यह भी नेगेटिव है, ये जीरो है, पॉजिटिव तो होता ही है। पॉजिटिव कैसे आएगा, p minus one अगर निकालना हो तो ये तो नेगेटिव ही हो जाएगा ना। Square root two into minus one minus two is equal to minus of square root two plus two. अब p की वैल्यू अगर टू स्क्वायर रूट टू रख दी तो two into two square root two, x की वैल्यू हमने दे दिया two square root two minus two, ये कितना हो जाएगा, ये square root term four minus two, four minus two is equal to two, positive भी आ सकता है। हमारा पॉलिनोमियल का value for any real के पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है, रैशनल हो सकता है, इरैशनल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है इसमें। सिर्फ और सिर्फ हम लोग उसकी वैल्यू निकालने की बात कर रहे हैं। जो भी वैल्यू आए हम लोग बता देंगे, हाँ ये वैल्यू आई है, ठीक है। अब एक स्पेशल केस वैल्यू की, अच्छा पहले इसकी वैल्यू निकाल के देख लेते हैं। ये क्वाड्रेटिक है, हमने लीनियर में बहुत सारे एग्जाम्पल लेके देख लिया, क्वाड्रेटिक की वैल्यू निकाल के देखते हैं। P x is equal to x square minus three x minus four. यहाँ पे हमें डालना है k is equal to minus one, तो क्या निकल जाएगा हमारा p minus one is equal to minus one का स्क्वायर, x की वैल्यू देखो, x की वैल्यू जो है माइनस वन, फिर उसको स्क्वायर कर दिया, minus three into minus one, जो x है इसकी वैल्यू फिर से माइनस वन आ गई, माइनस फोर, ये कितना हो जाएगा वन प्लस Three minus four is equal to zero, है ना। X की वैल्यू जब हमने माइनस वन रखा तो इस पूरे की वैल्यू हो गई जीरो, पॉलिनोमियल की वैल्यू आ गई जीरो। कोई दूसरा नंबर लेके देखो, k की वैल्यू माइनस फोर ले लेते हैं, k is equal to four, तो पी फोर निकल जाएगा हमारा। क्या निकलेगा, x की वैल्यू हमें डालनी है अब फोर, x की वैल्यू डालनी है फोर, फोर का square minus three into x, x की वैल्यू क्या डालनी है फोर माइनस फोर, क्या आ गया sixteen minus twelve minus four is equal to zero आ रहा है, जीरो आ गया। इसके अलावा कोई दूसरा नंबर लेके देखो, k equal to one, P of one जब निकालेंगे हम लोग तो क्या आएगा, वन का square minus three into one minus four, ये क्या आ जाएगा one minus three minus four is equal to minus six, है ना। वैल्यू हमारी दो बार जीरो आ गई, एक जीरो यहाँ आया, एक यहाँ आया, यहाँ पे माइनस सिक्स आ गई वैल्यू। कोई दूसरा वैल्यू लेके देखते हैं के का, के की वैल्यू अगर हमने मान लो रख लिया फोर, अच्छा के फोर निकाल चुके हैं, चलो फाइव रख के देखते हैं। के की वैल्यू कुछ भी रख सकते हैं, अगर फाइव रख दिया तो क्या होता है, पी फाइव क्या आएगा, five square minus three into five minus four, क्या होगा ये twenty five minus fifteen minus four, six आ गया, प्लस सिक्स आ गया, यहाँ माइनस सिक्स आया था, यहाँ प्लस सिक्स आ गया। वैल्यू कहीं भी जा सकती है, कुछ भी हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ यही कंडीशन है कि वैल्यू रियल होगी, रैशनल भी हो सकती है, इरैशनल भी हो सकती है, सिर्फ रियल होना है, यही एक कंडीशन हो सकता है उस वैल्यू के ऊपर। ठीक है, कोई भी पॉलिनोमियल ले लेंगे हम लोग, क्वाड्रेटिक लिया यहाँ पे, क्यूबिक भी ले सकते थे, लीनियर भी लेके देख लिया, या ज़्यादा पावर का भी ले सकते हैं, ज़्यादा डिग्री का भी ले सकते हैं, सिंपल भी ले सकते हैं, कॉम्प्लेक्स भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं पॉलिनोमियल। उसमें अगर कोई भी वैल्यू, x की वैल्यू कुछ भी डाल दिया, x is equal to k डाल दिया, तो k पे उस पॉलिनोमियल की हमें वैल्यू मिल जाएगी। वैल्यू कुछ भी हो सकती है, k भी कुछ भी हो सकता है, वो वैल्यू भी कुछ हो सकता है।
वैल्यू हम लोग के जो है रैशनल ले सकते हैं और के रैशनल लेंगे तो वैल्यू भी रैशनल हो सकता है। <clears throat> मतलब value of polynomial can be calculated at any real k, ठीक है। और value of polynomial is real, k की वैल्यू कुछ भी हो सकता है, रियल नंबर होना चाहिए। और जो वैल्यू पूरे पॉलिनोमियल की पी एक्स जो निकालेंगे वह भी रियल ही हो गया। रैशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई मुश्किल बात नहीं है, ये सब तो सीधा सीधा दिख रहा है, हाँ बहुत आसान है। तो अब हमें देखना है zero of a polynomial. Zero of a polynomial, zero of a polynomial का मतलब है कि इसकी वैल्यू जीरो होनी चाहिए। ये जो पॉलिनोमियल है ये जब जीरो हो गया तो उसको बोलते हैं जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल। तो जीरो होने के लिए x की कुछ एक वैल्यू होगी तभी तो ये जीरो होगा, है ना। अब ये तक हमने ये देख लिया है कि x की वैल्यू जैसे जैसे चेंज होते जाएगी पॉलिनोमियल की वैल्यू चेंज होती जाएगी। जैसे इसमें अगर p of one calculate करना हो तो क्या आएगा, टू प्लस थ्री फाइव, है ना। P of to लेना हो तो four plus three seven, P three लेना हो तो six plus three nine, P zero लेना हो तो थ्री, पी माइनस वन लेना हो तो वन। जैसे जैसे हम लोग के चेंज करेंगे वैल्यू चेंज होती जाएगी। जीरो हम लोग कब बोलेंगे? जीरो हम लोग बोलेंगे जब पी के कितना हो जाए, जीरो। मतलब कहीं पे हो सकता है कि जीरो हो। हम लोग सॉल्व करके देख चुके हैं, नाइन्थ में हम लोग ये सब सॉल्व करना सीख चुके हैं। ये इक्वल टू जीरो हो सकता है किसी एक वैल्यू के लिए होगा, याद आ रहा है ना, नाइन्थ क्लास में सीखा था। इसको सॉल्व करेंगे, इक्वल टू जीरो करेंगे तो कुछ एक वैल्यू के लिए ही ये जीरो होगा, और कहीं जीरो नहीं हो सकता है, सिर्फ एक ही बार जीरो होगा।
यहाँ भी वही बात है, इसकी जीरो होगी किसी एक वैल्यू k के लिए। तो p के मान लो जीरो है तो इसका मतलब क्या है, two k plus three is equal to zero है। इसका मतलब क्या है, two k is equal to minus three है। इसका मतलब क्या है, k is equal to minus three by two है। अब p minus three by two calculate करेंगे तो क्या आएगा, two into minus three by two plus three, two और टू कैंसिल हो जाएगा, minus three plus three is equal to zero. Same चीज आ रहा है, सेम चीज आ रहा है दोनों तरह से। P of minus three by two calculate किया तो जीरो आ गया, और p k equal to zero रखा तो k की value minus three by two आ गई। दोनों एक ही चीज है। हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में इस तरह से सीखा था, यहां पे इस तरफ से सीख रहे हैं, बात बिल्कुल एक ही है। एक पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल को इक्वल टू जीरो करना है, किस वैल्यू के लिए जीरो हुआ यह निकालना है। सिंपल सिंपल बातें हैं, मुश्किल बातें नहीं करनी हमें, आसान आसान बातें करते हैं। एक और एग्जाम्पल लेके देखें, चलो इस बार एक और लेते हैं एग्जाम्पल, और इस बार रैशनल नहीं इररैशनल पॉलिनोमियल लेते हैं। मान लो हमारा पॉलिनोमियल है q x is equal to three square root three x minus square root two. बहुत ही कॉम्प्लेक्स लग रहा है पॉलिनोमियल, कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे। क्यू वन अगर निकालना हो तो क्या आएगा, three square root three minus square root two आ जाएगा। क्यू माइनस वन निकालना हो तो नेगेटिव हो जाएगा, minus three square root three minus square root two. देख लो कुछ कुछ वैल्यू आती जा रही है। क्यू जीरो निकालना हो तो सिर्फ माइनस स्क्वायर रूट टू होगा। अब फिर से कर दें q k equal to zero, k की वैल्यू के के लिए, एक्स की वैल्यू के के लिए पूरा पॉलिनोमियल लिए जीरो हो जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, three square root three into k minus square root two is equal to zero. इसका मतलब क्या है, three square root three k is equal to square root two. इसका मतलब क्या है, के की वैल्यू क्या है, square root two divide by three square root three. बड़ा एक कॉम्प्लेक्स सा नंबर आ गया। ठीक है, कॉम्प्लेक्स हो या सिंपल हो, रियल नंबर, रियल नंबर है ये, है ना, यह भी रियल नंबर है।
इरैशनल है, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। P by Q का फॉर्म है, इसका मतलब ये रैशनल नहीं हो गया है, इरैशनल ही रहेगा ये। क्यों रहेगा इरैशनल, याद आ रहा है ना? हमने कहा था P by Q के फॉर्म में P and Q both are integers, यहाँ पे दोनों इंटीजर्स हैं नहीं है। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? रैशनल, ये रैशनल नहीं है क्योंकि P by Q के फॉर्म में हमें रैशनल नंबर नहीं मिल पा रहे हैं, रियल नंबर नहीं, रैशनल नहीं मिल पा रहे हैं, इंटीजर नहीं मिल पा रहे हैं, ठीक है। खैर रैशनल तो हमारा पिछले चैप्टर के बाद था, इस चैप्टर में है कि k की वैल्यू मिल गई जिसके लिए q के जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे कैलकुलेट करके देखें, q square root two divide by three square root three क्या होगा, थ्री स्क्वायर रूट थ्री, और इसको मल्टीप्लाई करना है square root two divide by three square root three से, और इसमें माइनस क्या करना है, स्क्वायर रूट टू। तो क्या बचेगा, three square root three cancel हो गया, square root two minus square root two is equal to zero. आ रहा है? हमने इधर से q के इक्वल टू जीरो किया तो k की वैल्यू आ गई, और उस k को जब इसमें डाला q of k निकाला तो फिर से जीरो आ गया। ये होता है जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल। दोनों तरफ से हमने देख लिया। ये क्लास नाइन्थ का मेथड है, ये क्लास टेन का मेथड है, बात वही है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। तो कोई एक जनरल पॉलिनोमियल अगर हो, हमें a और b नहीं पता है, लीनियर पॉलिनोमियल जब भी होगा इसी तरीके का होगा, लीनियर पॉलिनोमियल जब भी होगा इसी तरीके का होगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता है। A और b दोनों रियल होंगे, रियल के अलावा कोई और ऑप्शन ही नहीं होता है। तो a और b दोनों रियल होंगे तो एक पॉलिनोमियल जनरली जब भी होगा तो a x plus b होगा, ए एक्स माइनस बी होगा, ऐसा भी लग रहा है क्या? तो b तो खुद ही पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, तो प्लस बी माइनस बी सब कुछ आ गया ना। रियल जब हम लोग बोल दिया b को, b जब रियल हमने बोल दिया तो प्लस और माइनस दोनों हो सकता है, तो इसको अलग से लेने की जरूरत नहीं है। एक जनरल पॉलिनोमियल जब भी होगा इसी तरीके का होगा। इसको इज इक्वल टू जीरो जब करेंगे हम लोग, फिर हम लोग के वैल्यू निकालना है जिसके लिए पॉलिनोमियल जीरो हो जाए। इसका मतलब क्या है, a into k plus b is equal to zero. X की जगह हमने k रख दिया, ए एक्स प्लस बी था, x की जगह हमने k रख दिया। इसको जब सॉल्व करना होगा तो क्या होगा, a into k is equal to minus b, यहां से आ जाएगा हमें k is equal to minus b by a।
कोई भी जनरल पॉलिनोमियल इसी फॉर्म का होगा, ये फॉर्मूला बोल सकते हो, सॉल्व करने का एक फॉर्मूला मिल गया हमें। कोई भी पॉलिनोमियल हो फॉर्मूले पे डालो, निकल गया हमारा आंसर। एग्जाम्पल देके चेक करना है, जैसे three x plus seven is equal to zero, यह पॉलिनोमियल अगर लेते हैं तो यहाँ पे क्या है, ए की वैल्यू क्या होगी थ्री, बी की वैल्यू क्या होगी सेवन, और के की वैल्यू इस फॉर्मूले से निकालेंगे तो क्या आएगा माइनस सेवन बाई थ्री, है ना। तो इसमें p minus seven by three निकाल के देखो, three into minus seven divide by three plus seven, three और थ्री कैंसिल होगा, minus seven plus seven is equal to zero आ गया। इस मेथड से, इस फॉर्मूले से किसी भी लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो निकाल सकते हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ लीनियर पॉलिनोमियल। बात समझ में आ रही है? लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो निकालना हो तो हमारा यह फॉर्मूला काम आ सकता है, और किसी दूसरे तरह का पॉलिनोमियल होगा तो ये फॉर्मूला बिल्कुल काम नहीं आएगा। ठीक है, बाकी का अगले वीडियो में।